हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं तुम लोगों का एक छोटी सी कीमत चुकानी होगी पचास करोड के हीरे पचास करोड के हीरे तुम लोगों के पास सिर्फ दोन दिवस आहे दोन दिवस कीमत चुका दो और इन लोगों को लेके जाओ जरासी भी होशारी की ना ये धमकी नहीं है चितावनी आहे, चितावनी ऐसे नहीं पहुचे तो पहले चुविस्तास में एक और दूसरे चुविस्तास में दूसरे खो एक घंटे में हम लोग सरकपूर फेक्टरी बहुच जाएंगे ये लोग कलगाओ वालों ने फिर से फेक्टरी में अंगामा किया था किसे जीक नहीं सकते, फाल दूगा जगडा, मिल्ला मिल्ला कुछ है नी इनको अगर मान जाते तो पाइदा इनी लोगों को होता अरे यार में तो केता हूँ बेवकूफ हैं ये लोग अरे कमपनी इत्ताचा मुआवजा ओफर कर रही थी, ले लेना चेकिये था नहीं अपनी जित पर अड़े हैं, जंडा उठाकर खड़े हैं, पताने क्या चाहते हैं ये लोग इस्क्यूस मी, येस, वो मेरी कार सुरा खड़ाब हो गये, वो अप लोग देख लेंगे जरा, हाँ, जरूर वैसे आपको जाना कहा है, हमारे साथ आ जाईए, आए मिन अपको छोड़ देते हैं, और देखिए आप अपनी कार की बिल्कुल जिन्ता मत कीजिए, वो वो सुरक्षित सर्विस एंटर पहुँच जाएगे, हमारे साच मुच? यह सर, गाड़ी के नंबर से पता चला है कि यह ड्राइवर, आरके वेप्स कंपनी का ड्राइवर है, हामने कंपनी वालों को इंफर्म किया है, वो लोग आते ही होंगे बिल्कुल पास से गोली मारी है, वांड ब्लैंक यह टायर के मार्क्स लगता है यहाँ कोई दूसरी गाड़ी थी आसपास देखो, कुछ और मिलता है क्या, इसकी गाड़ी देखते हैं तिन तिन लप्टोप है गाड़ी के अंदर लट्टा गाड़ी में ड्रैवर के अलावा और भी लोग थे सर, सर तीन मोबाइल तूटे वे वां मिले जाड़ी के पास और यहाँ गाड़ी के अंदर तीन लाप्टोप सर, इन तीनों के मोबाइल्स ने चीने होगी और इन्हें तोड़ दिया थाकि लोकेशन ट्रेस नहों पाए इसक्यूज में आप आप जी में विक्रान्त हूँ, आरके विप्स कंपनी का CEO और यह मेरी चीफ फंक्शनल ओफिसर मालनी है हलो सर कौन पॉन था इस गाड़ी में, आपको मालूम है? अब है मुरली और संजीव, वो तीनों हमारे टॉप के एक्जेकेटिव्स हैं, हमारे फैक्टरी के काम से सरकपूर गए हुए थे लेकिन इतनी बड़ी बात होगी, इसकी उमीद नहीं थी ठीक है अपराण हुआ है तो फिरोती के लिए कॉल जरूर आएगा ऐसा कोई भी कॉल आप लोगों को आए पहले आप हमें इंफर्म करेंगे शूर सर तो ऐसे भी खुणी नहीं यह पर कोई असुराग तो छोड़ा नहीं है ना ही किसी को कुछ पता है तो जब तक वो लोग कॉल नहीं करते हैं हम कुछ नहीं कर सकता है अंकर बाटी का फॉरंसे क्लाप पजवादा मस्याज है किटनाप इसके बारे में जानकारी चाहिए तो इस लिंक को चेक करो बात हुआ जो है पिल्ली का खेन अकबस सर इसने तो जान से मार दिया सर यह यह वीडियो वो लोग टीवी पर दिखा रहे लिकने फुटेज चैनल वालों को मिला कहा से यह इस तरह का पुटिज आप लोग नेशनल टीवी पर दिखाते हो है कोई अचार साजीता है क्या नहीं कोई नीती है क्या नहीं तुम लोगों में कम से कम लोगों के प्रती अपनी जिम्मेदारी तो समझ लेते है पर सर अम लोगों तक खबर पहुचाना भी तो हमारी जिम्मेदारी एना बस बस जिम्मेदारी की बात आप मत कीजिए समझें यही जिम्मेदारी निवाते वे भूल जाते हो न तुम कि जिसकी बेरे में से कतल हो उसका वीडियो दिखाते हो पर यह नहीं सोचते कि उसके बेचारे माता पिता पर क्या गुजरी होगी उसके पदी पर क्या गुजरती होगी उसके बेचारे बच्चों पर क्या गुजरती होगी नहीं सचा कभी ? नहीं वसब लेवर से ठयार भी बढ़ा शर्क तो उयं होो यहां सरर, यतना नहीं उसा.. अजैसे वी फूटेज को उमने अपूटेज को सबीके शाथ नहीं को सबीके शुटेज इसोस मिला जीम्न्झे ? एन जीम्ने शाथा मुझे किसने दिया था सर्भ वो तो मुझे नहीं बता अने दो गंटे पहले मुझे कंजान नंबर से फोन आया उसने कहा कि उसके पास आरके विप्स कंपनी के खिलाफ कुछ सबूत है कि कैसे सरकपुर की बंजर जमीन के पीछे उन लोगों का हाथ है तो आप मिली हूं से? सर्भ मैं मिलने तो गई थी और काफी देर इंतजार भी किया लेकिन कोई नहीं आया फिर में वहां से लौट गई हाँ लेकिन जब अपनी गाड़ी के पास आई तो देखा गाड़ी की विंडशीट पर एक एनवलप चिपका हुआ है उस एनवलप के अंदर एक पेंड्राइफ था यह सारी फुटेज मुझे उसी पेंड्राइफ से मिली है सर्क इसके अलावा मैं कुछ भी नहीं जान दी रास्ते चलते तीन लोग किटनाप हो जाते हैं किसी को फिरती के लिए कॉल नहीं आता है यह फुटेज आती है तो आपके पास क्यों? किसी और के पास क्यों नहीं है फुटेज? सर्क, क्योंकि यह पूरा मैटर मैं स्टार्टिंग से ही रिपोर्ट कर रही हूं आर्किवेब्स कंपनी के वज़े से गावालों को जितनी दिक्कते हुई है वो सब मैंने ही कवर की और गावालों का पक्षवी मैंने ही रखा है शायद इसी वज़े से तो तुम्हें असा लगता है कि इन सब के पीछे गावालों का हात है पता नहीं सर्व यह मैटर दो-तीन साल से चल रहा है गावालों ने प्रटेज भी की थी धमक्या भी दी यहां तक की पथरबाजी भी हुई थी लेकिन गावाले सच मुछ ऐसा कुछ कर सकते हैं इस बात का मुझे कोई आइडिया नहीं हम पता लगा लेंगे सब पता लगा लेंगे कौन है इसकी पीछे नहीं छोड़ेंगे हम किसी को आये सर सर यह सुधादर है सरकपुरगाव का सरपंच देखो साब यह सच है कि अम कमपोने वाले खिलाब आंदोलन कर रहे है और यह अमारी हक्की लड़ाई है सालों से चल रही है लेकिन साब हमने इस गलत काम नहीं किया आवर यह लोग अयसा काम नहीं कर सकते साब लेकिन उस वीडियो में जो लोग 세, वो तो गाओ कहीं लग रहे थे है उनकी बोली और वो जो हत्यार था वो तो गाओ कहीं है ना ysz अधाल weights यह लोग ओ लोग नहीं है, मैं दावे के सथ कह सकता हूँ साब, कि कोई जान बुचकर हमारे गावालोग को फसाना चाहता है, अच्छा इस मामले में पहले भी कोई हिंसा की बारदात हुई है, सार में तीन-चार लोग है, मत्तब भीड रहती है, लेकिन साथ में वही तीन-च एक बारदात है, मत्तब भीड यह ताव जान बढ़ी है, यह जानता हुए क्या है थिए तुप ज़ीन में लोग, भीड़े गंगे वहले जाना बरदात है, अच्छा हैुए कमपनियों लोगों ने इनका सब कुछ बरबाद कर दिया है, यह लोग बलत लोग नहीं साब, मैं जानता हूं न इनको क्या हुआ क्या इनका सब विनायक ने लाखों का करजा लिया है लेकिन करजा चुका नहीं पाया चुकाएगा कैसा सर उसकी जमीन ये फैक्टरिच से निकलने वाले केमिकल्स और जहर की वज़से जमीन बिल्कुल बंजर हो गई और वेचना भी चाहता थ उसके बाबा ने तो पैसों की तंगी की वज़ेसे अश्या कर ली तो आप भी बताइए इसका जिम्मेदर कोना है ये तिनों का है पता नहीं साब देखो साब हम लोग सिधे सदे लोग है हमारा सब कुछ तो जमीन है अगर जमीन ही बंजर हो गई तो हम लोग क्या करेंगे और हमारी साहलत पर किसी की भी नज़र नहीं पड़ती क्यों हम लोग गरीब है इसलिये देखो साब मगर हम हारने वाला मैंसे नहीं है हम डट के मुकाब्ला करेंगे साब हम अपना हाग लेकर लेकर हैंगे हम अपना हाग ये विनायक, शंकर और किशोड इंग त्युनों के तो लगता है यही तीनो है हाँ लगता तो है तो हमारे पास सबूत नहीं है वो फुटेज फुटेज फिर से देखते हैं शायद कोई सुराग हात लग जाए नहीं सर यह लोग तो काफी शात है यह वीडियो इस तरह से शूट किया गया कि इसकी लोकेशन यह किसी भी चीज़ के बारे में कुछ पता नहीं चलुए सर, आगे वीडियो में कुछ हलका साथ दिख रहा है शायद काम का हो यह तो पत्थर है, सर? पत्थर के यह तो चट्टाने किसी बाण का है सरी मुझी यह यह, गुफां यह से बुछ लगता है, खंडर होते हैं पुर्वी, चेक करो, इस गाउं के आसपास कुछ गुफां यह खंडर वगरा है क्या? गुफां है तो बहुत सारी है लेकिन सब कुछ चेक करने में तो काफी टाम लग जाना पर हमारे बास वक्त ही तो नहीं है सिर्फ गंटे बचे, आठ गंटे के अंदर अमने कुछ नहीं किया तो और एक जान चिली जाए गया और एक खुन होगा एक मैट यह बुर्वी जड़ा वीडियो फेसे रिवाइन करने आभी प्ले करो लेकिन यह बैग्ग्राउंड की आवाज बढ़ा दो आगे वाली आवाज बंद कर दो पानी पानी की आवाज लगती है देखो आसपास कोई जर्ना या नदी बगरा है क्या यह सर एक नदी तो है सर उस तरव पही गुफा है जिसके पास से नदी गुजरती है यह जो आपनी नदी तो कर दो शर बोड़े एक कोपाः वतिकैँ जीका, हाप्लो के ईपरु की अजया चलब औ्यान तो काफी ओने अजया सब्सक्राइब लेकिन आने में देर हो गए लगता है उन गावालों को बता कर हमने गल्ती करती कि इनी में से किसे ने खबर दी होगी हम अगर ये अब है जिसको मारा थे उसकी लाश का है अब है तो मर चुका है तो ये क्या है सब्सक्राइब लगता है कि हमारे पास और कोई जारा ने है हमें उनकी डिमांड मान लेनी चाहिए क्या बात कर रहें हाँ एक बार बात मानेंगे तो वो लोग बार बार ये ही करेंगे अप लोग कब तक उनके डिमांड मानते रहेंगे तो सार आम फिर कर रहें क्या सकते हैं लोगों के जिंदगी पैसों से जाधा कीमती है ना बेशक है बेशक है लेकि इस बात की क्या गारेंटी कि हीरे मिलने के बाद वो लोग उन दोनों को छोड़ देगे है कोई गारेंटी क्या पता वो लोग अप्पी सिंदा है या नहीं हो सकता है उन लोगों ने उने पहले ही मार दिया क्योंकि किड्नापिं केश में अक्सर ही होता वो लोग ज्यादा देर तक छुप नहीं सकते पिशली बार भी हम उन तक पहुचे गए थे बस थोड़ी से देर हो गई सर लेकिन इस पात के क्या गारेंटी है कि इस बात देर नी होगी जो लोग किड्नाप हो है वो लोग हमारे साथ काम करते है उनकी फैमिलीज को क्या चवाब देंगे कि हम मान चुकिए वोग वापस नहीं आएंगे इसली हम पैसे नहीं देंगे आपकी तारिफ सर ये प्रीती है हमारे कमपनी की प्यार हैट सर आप पही बताएं क्या कमपनी के एम्प्लॉईज के जिमेदारी में नहीं वो लो कमपनी के काम से गय थे, उसी के वज़े से मुसीबत में भसे हैं. अगर उनी कुछ हो जाता है, तो हम लोगों को क्या चुबाप रहेंगे, सर? हाँ, सर. और उस वीडियो के वज़े से हमारी कमपनी के कितनी बदनामी हो रही है? हमारी कमपनी की शेयर्स के दाम गिर गए हैं, सर. और अगर इस वक्त हमने पैसो का मो रखा, तो ना हम लोगों की जान बचा पाएंगे और ना ही एक कमपनी. अब आप ही डिसाइड़ गीजे अपको क्या करना है? मुझे लगता है कि तुम दोनों बिल्कुल सही कह रही हो. हमारे पास और कोई आप्शन नहीं है. हम उन्हें हीरा दे देते हैं. क्योंकि मैं अपने इंप्लोईज के जान को जोखिम में नहीं डाल सकता. प्लीज, सर. अरे सीमा, चल्दी सार, आपका इंतिजार करें. येस. सौरी सर, व्या लेट. इंटर्व्यू शुरू करें. लेट्स दू इट, हमारे पास वक्त नहीं है. हम, चलो. अर्के विप्स कंपनी के सीएओ, मिस्टर विक्रांथ, एक बहुती इंपॉर्टन अनॉंस्मेंट करना चाहते हैं. आईए, उनसे बात करते हैं. मिस्टर विक्रांथ, आपनी इतनी अर्जिंसी में क्यो गलाया हैं? हमें किड्नैपर्स के सारे डिमांड्स मन्जूर हैं, बस हमारे उनसे सिफ एक ही रिक्वेस्ट है, वो हमारे इंप्लाईस को कोई नुकसान ना पहुंचाएं, उन्हें किसी तरह की कोई शती ना दे, प्लीज, इट से रिक्वेस्ट, देखिए इस स्क्रीन पर जो नम्मर्स थैंक यू सो मच, थैंक यू अभी आपने आर्के विप्स कंपनी के सीयो मिस्टर विक्रान को सुना उन्होंने किड्नापर्स की मांग मान ली है, उन्होंने किड्नापर्स से अपील की है कि वो उनके लोगों को छोड़ दे, यहां दूसरी तरफ सी आईडी ये आशंका सर्प, इंटिव्यू अन-air हो चुका है, ठीक है, वोज़ नंबर उसको सर्विलेंस पर दाल दो, कभी भी फोन आ सकता है उन्हों का हलो, मैं किन्ने अपर बॉल रहा हूं, किन्ने अपर? सुनो, वो जो ही रहना, वो तुम लेके आना, इधर तेरे को ही चाने का है, वो भी आख के ले मैं? मैं क्यू? हाँ तू, और कोई शानपती मत करना, बरना इन दोलों के साथ-साथ तेरे को भी चान्से मार देंगे एड्रेस पर जाये मोबाइल पर, हीरे लेकर उत्तरी चा के खड़े रहने का, वहाँ पास आगे का बताने के लिए में फोन करूंगा मैं, मैं नहीं जाओंगी, आप लीज किसी और को भीज दीजे देखो डरो मत, तुमें कुछ नहीं हूँ, हम है ना? देखो हमारे उन दोनों इंपलाईस की जान तुभारे हाथ में, हमारे पास दूसरा कोई जारा नहीं है लेकिन, लेकिन मैं क्यू जाओंगी हाँ? अगर उन लोग ने तुछे मार दिया तो, तो मेरी फाइमली का क्या होगा? नहीं, मैं नहीं जाओंगी मैंने कहा नहीं तुम्हें कुछ नहीं होगा, जिस्ट रिलाक्स, ओके? यह टाबलेट ले लो, इससे तुम्हें स्ट्रेस कम होगा, लोग देखो, सीमा, हम तुम्हें अकेला नहीं फोड़ोगे हम लोग आसपास ही होंगे तुम्हारे साथ ट्रेकिंग डिवाइस लगाओगा, तुम जान भी जाओगी, हमें पता जलता रहेगा नहीं सार, आप लोग ने सुना नहीं क्या, और लोग ने क्या कहा अगर मैंने कोई भी होशारी की, तो वो मुझे मार देंगे सार, यह बिलकुल सही कह रही है, यह भी मारी जाएगी, और साथ मेरे वो दोनों इंपलोईज भी मारे जाएगे सार, वो लोग जो डिमांड्स मांग रहे हैं, हमें मान लेना चाहिए हमारे पास कोई आप्शन नहीं है सर, मैं कम से कम किसी को मरता भा नहीं देख सकता आप लोग बहुत बड़ी गल्दी कर रहे हैं छोड़ दो हमें, देखो तुमें पैसे तो मिली जाएंगे ए चोब, अत्ता बस, यह उता उसको प्रेंगे झाल प्रेंग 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 ए ट्चर रहे हैं अजर खालो, हालो? यहां से बाए जाओ, आगी 200 मेटर पर कच्ची पक्टंडी मिलेगी, उसमे चलती जाओ, आखीर में जाके एक नदी मिलेगी, उसको पाल करके वहाँ बेखडी हो जाओ, और हाँ, पौन साथ में ही रखना, मैं फिर से कॉल करूंगा, यहां सीमा की कहाणी तो इस केस में नया मुळ्ले के आगी, वैसे पूरवी तुम्हारे आइडियाने कमाल करते हैं, सार, पौरवी, सार, एक क्लू मिला है, क्या, यह सीमा यहीं सरकपूर का इश्यू कवर नहीं करें थी, दरसल यह भी उसी गाओं को बिलॉंग करती है, क्या, हां सर, पढ़ाई कृतम करने के बाद यह शहर चले गए थी, लेकिन इसका परिवार अब भी उसी गाओं में है, और इस फैक्टरी के वज़े से उन लोगों का पी काफी नुक्सान हो है, पुर सीमा ने यह बाद तो हमें ने बताई, इसका मतलब है सर, इस सीमा के पास जी मोटिव तो था इस सब में शामिल होने के लिए, हां, तो सकता है, वो पेंडराइब भी उसी को मिला, वो किड्नापर्स का फोन कॉल भी उसी को आया, हां सर, और किड्नापर्स ने भी हीरे पहुँचाने के लिए उसी को ही चुना है, इस सीमा को कहीं भी अकेले जाने नहीं देना चाहिए, इस पर कड़ी नज़ा रखनी चाहिए, कुछ इस तरह से, उसे मालुम तक होना नहीं चाहिए, उसे पता तर नहीं चाहिए, और नहीं उन किड्नापर्स को, हां, पहुँआ हो, पंकच, यह एक माइक्रो ट्रैकर है, बस, अभी हमें किसी भी तरह, यह कैप्सुल, सीमा को कहलाना है, हमारा काम भी हो जाएगा, और उसको पता भी ने चलेगा, झाहिए, बस, अबस, अबस, आएख झाहिए, बस, आने चरोग एक पता रहां, झाल स्थाल एाइ। कि यहां पे रुकिये हैं अले ट्रेनर जब कहीं से भी आ सकता है वह द्रोन हालो एक काम करो तुमारे पास जो हीरे का पाउच है ना वह इस द्रोन पे वान दो लेकिन जैसा बोला जाये वेसा करो नोटें की नहीं जल्दी करो कि यह द्रोन पे बांद रही है यह तो जा रहा है अरे यार निकल गये तो कुछ नहीं कर पाएंगे भावाभ करशा बच्वार करे चाने जा रहा है वावाव तो कि यह तो अद्रोन पोला आड़ दो लेकिन जल्दी है यह तो लेकिन जल्दी करशोंगे छूर्प मात उन्हीं के पासे. सर इस तरफ से कोई आवास आ रहे है सर संजीफ ओ नौ मुर्ली मुर्ली चलो कम से कम जिंदा तो है जाते जाते यहां पर डाल दिया लगता है मिस्टर विक्रांथ यह संजीफ और मुर्ली यह में मिल गए है पर दोनों की हालोत बहुत खराब है आप एक काम कीजिए हमारी कमपणी का गेस्ट हाउस पास मही है उनको वहां पर लेकर आई है सारी मेडिकल फैसल्टीज उन्हें वहीं पर मिल जाएगी ठीक है सार यह संजीव और मुर्ली कम से कम इन दोनों के जान तो पच गई हाँ पर वो लोग है कौन है कौन वो लोग एक आदमे की जान ले थी पचास करोड की हीरे चुराएं वस हाथ लगने के माले थे लेकिन बाल बाल बज गए पर हमें एक सुराथ तक नहीं मिला एक सुराथ तक नहीं मिला सार पुरी कुछ पता चला यह तीन लोग विनायक, शंकर और किशोर इन दो दिनों में कहां थे सार, पुलिस इन पे नजर तो रखे हुए थी लेकि सार, यह विनायक कि यह कुछ घंटों के लिए कायब हुआ तो था अच्छा कहां गया था, किसी को पता नहीं पर यह काम गाहँ वालों का होगा ऐसा लगता नहीं है इसब करना उनके बस की बात होगी क्या यह द्रून वगर है का इस्तमाल करना सभी जीत आजकल यह द्रून खरीदना कोई बड़ी बात नहीं है इंटरनेट में मिल जाता है सार, कोई भी खरीच सकता है क्या अंकर तो गेस्टाउस में है संजीव और मुर्ली होश में आजाएं सारी कानी साफ हो जाएगे संजीव और मुर्ली अब तो हमारी सारी उमीद संजीव और मुर्ली पर ही है इस जाता है अाता है इस जाता है । इस ख़े बाता है कि Л.O. करो लो कर दो झाल झाल सब्सक्राइब कर देखा और मैंने की चीखने की आवास तुनी तुम्हें भाग के आए और मैंने किसी को यहां से भागते हुए देखा तुम्हें हमें तो लगा था कि सब कुछ खत्म हो गया, सब कुछ ठीक हो गया सरुनी तो हीरे भी मिल गए थे ना फिर ये सब ये खून देखेना सर मुरली अभी तक कितने सद्मे में है आप लोगों में से किसी ने उसका चेरा देखा क्या नहीं सरु पंकच से पूछते हैं शायद उसने उसादमी का चेरा देखो पंकच का है पंकच दूसरे कमरे में है डॉक्टर सुने चेक कर देखता हूं मैं देखता हूं पंकच तुम ठीक हो अजयए पर अप्सुलुटली फाइन नओ थैंक यू क्या वगाता है यह पे एक्जाक्ली सर अमर्ली सॉरी सर मेरी आख लग गई थी सर अक्च छली होई कि मैं सन्जीव और मुरली के कमरे में गया तो वो सूरे थे फिर में भार आया हॉल में, हॉल में भी लोग सो रहे थे, वहें पर पास में एक कुर्सी थी तो मैं वहां जाके बैढ़ या सर, पता नहीं देखते देखते कब मेरी आख लगी सर मैं, मैं सो क्या सर, सड्डनली वहां कॉरिडूर के पास कांस टूटा, उसकी अवास से मैं हाँ वो तो गाउवाले ही होगा, सर, उन्होंको को हीरे मिलने के बाद भी उन्होंने संजीव और मुडली को छोड़ा था, हीरी है सर, शाया संजीव ने कुछ ऐसा देख लिया हो जो उसे नहीं देखना चाहिए था उनको खत्रा हो सकता था, इसलिए, सर, अगर संजीव ने कुछ ऐसा देख लिया था, तो फिर उन्होंने संजीव को पहले क्यों नहीं मारा, पहले नहीं मार पाए, इसलिए तो यहां पर आ है, पूरा घर बन था, फिर भी, खुनी कांच तोड़के अंदर आया है, ना, अबी कैसे, तोड़ा तो बाहर की तरफ सही गया है, यह देखा, यह देखा, यह चक्कर है, मार दिया, संजीव को मार दिया और यह लोग, यह लोग मुझे भी नहीं छोड़ेंगे, पुछ नहीं होगा तुम्हे, अगर मार नहीं होता तो वो, वो ऐसे ही मार दिया है, संजीव के पास, आखरी बार कौन गया थे, जी मैं गया था, करीब एक बजे उनको होश आय था, बस थोड़ी देर के लिए, और होश में आते ही वो, प्रीती जी से बात करना चाते थे, तो फिर बात किया? जी सर, जब डॉक्तर ने मुझे बताया तो मैं उनसे नकी कमरे में मिलने गई थे, वो जल से जल अपने फैमिली के पास पॉछना चाहते थे, मैंने उनसे कहा कि कल सुबे तक हम उनके पास पहुचा देंगे, फिर वो सो गया और सर, हमारी भी हाँ आख लग गई थे, करीबन तीन बज़े के आसपास उनकी कमरे से चीखने की आवाज है, वहां जाकर देखा तो सर, फुई गाव का आईमी बिकुल मेरे पास से भाग र तो किसी ने काँच थोड़ा और वहां से अंदर आया, खिड़की का काँच बाहर से अंदर की तरफ गिरा, अब अगर कोई वहां से अंदर आएगा तो उसके पैरों से लगके काँच के टुकडे थोड़े आगे की तरफ फेलने चाहिए थे, लेकिन कमाल की बात यह है, कि क कैसे, वैसे, तो क कोई खिड़की से अंदर आया ही नहीं, bodily कांच तोड़के खिड़की का वह वहां से भाग गया, यह कैसी बाते कर रहे हैं, अगर को कम्रेम आया ही नहीं, तो संजीव का खून कैसे ख्या? नहीं किया, खोन उसने नहीं किया, आब मेरा सवाल आपसे है प तुमने उस खुनी को नहीं देखा, वो इसलिए, क्योंकि उखुनी कोई और नहीं, तुम खुद हो। पृती? संजीव ने जब मुझे मिलने के लिए बुलाया, तो वो बहुत परिशान था उसने मुझे बताया कि उसने गुफा के अंदर कुछ देखा था अज़ा, पर पाड़ी दो पिला दो, यार! यह क्या बखवास कर रही हो तुम? ऐसा कुछ भी नहीं है, ज़ाद. ऐसा ही, और अब जूट बोलने से कोई फाइडा नहीं है. संजीव को सच्चा ही पता चल गए थी, कि मुरली का किटनाप नहीं हुआ है, बलकि वो खुड इस प्लान में शामिल है. वो जाकर पुलीस को सब कुछ बताना चाहता था. मैंने उससे कहा, हम कल सुबह जाकर मीटियो और पुलीस दोनों को सब कुछ बता देंगे, और वो जाकर सोगी. उस बिचारे को पता ही नहीं था, कि इस मुरली के साथ साथ, तुम भी सब में शामिल थी. सर, हमारा प्लान बिल्कुल परफेक्ट था. पचास करोड की हीरे हमारे जेब में थे, और इस बात की की खबर तक्मी थे. लेकिन संजीफ एंड मोमेंट पे सारा प्लान बिगाडने वाला तो और मैं क्या करती सर? इसलिए जिन आदमियों से मैंने किटनाइपिंग का नाठक कर वाया, उसमें से एक आदमी को मैंने वापस बुलवाया. और उसे कहा कि खिड़की के काश को तोड़ दे बाहर से. तकि ऐसा लगी कि बाहर से किसी गाओ वाले ये किया है. और यहां पे मुर्ली ने संजीफ को मार डाला. दुनेगार चाहे कितना भी शातिर क्यों नहूं, एक गलती जरूर करता है. वो गलती जो उसे जेल की सलाकों के पीछे पचाने के लिए काफी होती है. जैसे कि तुम लोग अब बाकी की जिंदेगी गुजरे की तुमारी जेल की कालकोट्री में. जैसे कि जरूरे की जिंदेगी जिए की बाकी की जिए में.